NATIONALISM IN INDIA UNIT 3 के CHAPTER - 5 के बारे में बात करेंगे। इससे पहले UNIT 3 का चैप्टर 4 हम स्टडी कर चुके हैं डिटेल से। आज हम पढ़ने वाले हैं UNIT 3 का CHAPTER - 5 जो है GANDHI AND MASS MOBILISATION। GANDHI AND MASS MOBILISATION का मतलब होता है GANDHI और उनके साथ जो बड़ा जन समूह था, ठीक है, उसके बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। insta पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, क्वेरी या क्वेश्चन है तो यहाँ पर मुझसे पूछ सकते हो, यूज़र नेम आपके सामने है। टेलीग्राम पे जाके आप ग्रुप जरूर ज्वाइन करें, आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल ग्रुप है। यहाँ पर आपको वीडियो की नोटिफिकेशन जिन बच्चों को नहीं मिल पाती है तो यहाँ से वीडियो देख सकते हैं। प्लस आपको वेबसाइट पर जो हमारे नोट्स होते हैं वो आप डिटेल से पढ़ सकते हैं, तो आप इस ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एम के GANDHI यानी मोहनदास करमचंद GANDHI. महात्मा GANDHI का पूरा नाम था मोहनदास करमचंद GANDHI, जिनका एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है भारतीय आज़ादी में। यानी भारत की आज़ादी में अगर हम बात करें तो भारत की आज़ादी में मोहनदास करमचंद GANDHI का एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है। एक भारी जनसमूह को अपने साथ जोड़ने में ये काफ़ी सक्सेसफुल रहे थे। काफ़ी इन्होंने लगभग समाज के सभी तबके को इन्होंने प्रभावित किया था और अपने साथ जोड़ने में ये कामयाबी इन्होंने हासिल की थी। Mohandas Karamchand Gandhi is significant because he could understand and bring the Indian masses man and women. यानी इन्होंने अपने साथ न केवल आदमियों को बल्कि औरतों को भी, यानी उस समाज की औरतों को, जो उस समाज की औरतें जबकि इतना बाहर नहीं निकल पाती थी, उनको भी अपने साथ जोड़ने में काफ़ी सक्सेसफुल रहे थे। Urban and urban, urban and rural, यानी जो देहाती लोग थे, जो ग्रामीण लोग थे, उनको अपने साथ जोड़ने में काफ़ी सफलता इनको प्राप्त हुई थी। इनटू द नेशनल मूवमेंट, यानी राष्ट्रवादी आंदोलन जो भी इन्होंने चलाए थे उनके अंदर ग्रामीण, रूरल, देहाती जो लोग थे, ठीक है, औरत, आदमी, एक सभी समाज के तबके को अपने साथ जोड़ने में ये सक्सेसफुल रहे थे, सफलता इनको मिली थी। It was a radical break from the earlier methods of struggle. और ये एक अलग मूवमेंट था जब इन्होंने, जब भारत की आज़ादी के लिए जो संघर्ष चल रहा था, ये, ये बिल्कुल ही अलग मूवमेंट था जब महात्मा GANDHI भारत की आज़ादी के संघर्ष के लिए जुड़े थे। Gandhi provided a programme of action for each section of the society. और समाज के प्रत्येक तबके के साथ, समाज के प्रत्येक वर्ग के लिए इन्होंने लड़ाई लड़ी थी। फॉर एग्जाम्पल के लिए उन्होंने किसानों के लिए non payment of land tax, जो, अ, ब्रिटिश सरकार ने किसानों पर एक भूमि कर लगा रखा था, उस भूमि कर को, अ, हटाने के लिए उन्होंने आंदोलन लड़े थे और, अ, किसानों को कहा था कि आपको कोई ज़रूरत नहीं है, आप भूमि, ये वाला भूमि कर प्रदान करें। इनके लिए इन्होंने आंदोलन लड़ा। स्टूडेंट्स के लिए आंदोलन ल-, लड़ा इन्होंने और स्टूडेंट्स को बताया कि आप बायकॉट कीजिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को जो ब्रिटिश सरकार के द्वारा बनाए गए हैं। उसके बाद इन्होंने लॉयर्स का साथ दिया, यानी जो न्यायालय से जुड़े हुए वकील थे उनका इन्होंने साथ दिया। और इन्होंने, अ, महिलाओं का साथ दिया और महिलाओं से कहा, देखिए जो ब्रिटिश सरकार की जो लिकर शॉप्स है, यानी कि जो, अ, विदेशी जो दारू की दुकानें थी, उनका विरोध करने के लिए महिलाओं का साथ दिया। विदेशी कपड़ों का विरोध करने के लिए इन्होंने महिलाओं का साथ दिया। और इसके साथ साथ इन्होंने जो भी लॉ बनाए गए थे ब्रिटिश सरकार के, जो कि बिल्कुल मीनिंगलेस लॉ थे लोगों के लिए उस समय के लिए, तो उन सभी लॉ का विरोध करने के लिए, उन सभी नियमों का विरोध करने के लिए ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध इन्होंने लोगों का साथ दिया और लोगों को जागरूक किया था। इनके जो मेन हथियार थे गांधी जी के, वो थे हंगर स्ट्राइक यानी कि भूख हड़ताल, मा, मास डेमोन्स्ट्रेशन, भारी जनविरोध, ठीक है, भारी संख्या के साथ जनविरोध के साथ ये आंदोलन करते थे। अंग्रेजों की नीतियों के खिलाफ भारी धरना प्रदर्शन, भारी जनता के साथ उनका विरोध करना, ये सब था मास डेमोन्स्ट्रेशन के अंदर। और इसके साथ साथ इन्होंने देखिए जेल के अंदर जब ब्रिटिश सरकार डाल देती थी उठा उठा के लोगों को, तो इसका भी इन्होंने विरोध नहीं करा और इन्होंने कहा आप बेशक से हमें जेल में डाल सकते हैं। ये इनका एक कड़ा हथियार था, एक प्रमुख वेपन था अंग्रेजों से लड़ने के लिए और भारत को आज़ादी दिलाने के लिए और राष्ट्रवादी सोच को आगे बढ़ाने के लिए। The period between 1919 to 1947, यानी कि 1919 से लेके 1947 के बीच जो भी घटा, ठीक है, या ये कह सकते हो कि इस दौरान महात्मा गांधी ने क्या-क्या बड़े-बड़े काम किए, उनको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के अंदर। तो तीन इनके मुख्य आंदोलन हैं गांधी जी के द्वारा जो चलाए गए थे, जो हम डिस्कस करते हैं 1919 से 1947 के बीच, यानी भारत की आज़ादी तक तीन इन्होंने बड़े आंदोलन चलाए थे अंग्रेजों के विरुद्ध, उनको हम डिस्कस करते हैं। पहला जो इनका आंदोलन था वो था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, ये चलाया गया था 1920 में। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को हिंदी में कहते हैं असहयोग आंदोलन, आपने पढ़ा होगा इसके बारे में, सुना भी होगा, असहयोग आंदोलन। उसके बाद 1930 में उन्होंने चलाया था civil disobedience movement. Civil disobedience movement को कहते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन, यानी जब किसी कानून को हम तोड़ते हैं, जब किसी कानून की कानून की जो मान्यता है उसको हम तोड़ते हैं तो उसे कहते हैं सिविल डिसोबीडियंस। उसके बाद इनका लास्ट आंदोलन था क्विट इंडिया मूवमेंट, ये आपने काफ़ी सुना होगा, 1942 में चलाया गया था महात्मा गांधी के द्वारा, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, जब अंग्रेजों को भारत छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया गया था। तो इन तीनों को डिटेल से डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की, यानी असहयोग आंदोलन। ये एक महत्वपूर्ण आंदोलन था जो अंग्रेजों के विरुद्ध चलाया गया था। 1920 में इसको स्टार्ट किया गया था और 1920 में इसको खत्म, 22 में इसको ख़त्म कर दिया गया था, यानी 1922 में इसको स्थगित कर दिया गया था महात्मा गांधी के दौरान। देखिए हुआ क्या था, भारत के ऊपर रोलेट एक्ट जो था वो लगा दिया गया था, जो कि भारत के लिए काफ़ी, भारत के लोगों के वो खिलाफ था और भारत की जो जनता थी उसका वो विरोध करते थे। भारत की जनता ने रोलेट एक्ट का खुलकर विरोध किया था। आपको पता होगा जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था इसी के विरोध में। जब रोलेट एक्ट का विरोध किया गया था तो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, जिसमें एक जलियांवाला बाग के अंदर जनरल डायर ने बहुत सारे मासूम लोगों को उसके अंदर मार दिया गया था गोलियों से, जिसका भारी जन विरोध किया था महात्मा गांधी ने भी और भगत सिंह ने भी। तो महात्मा गांधी ने इसके विरोध में चलाया था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, यानी असहयोग आंदोलन। इसके अंदर इन्होंने लोगों से ये कहा था कि आपको अब ब्रिटिश सरकार का विरोध करना होगा और ब्रिटिश सरकार का जो विरोध हम करेंगे वो अहिंसा के तरीके से करेंगे और ब्रिटिश सरकार की जो भी, जो उनके कपड़े थे, जो उनके लिकर थी, यानी कि जो भी ब्रिटिश सरकार से सामान आता था उसको हमें ख़रीदना बंद करना होगा, हमें अपने सामान को आगे, अपने अपने सामान का ज़्यादा यूज़ करना होगा, लाइक खादी, ठीक है। जो भी लघु कुटीर उद्योग जो भारतीयों के द्वारा चलाए जा रहे थे उसको सपोर्ट करना होगा और ब्रिटिश सरकार के सामान का हमें विरोध करना होगा। तो इस तरीके से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को आगे बढ़ाया गया था। और गांधी के जो विचार थे, गांधी के जो आइडिया थे वो थे अहिंसा और नॉन वायलेंस। अहिंसा था, अहिंसा नॉन वायलेंस का मतलब होता है कि अपनी बातों को हम शांतिपूर्ण तरीके से रखेंगे, शांतिपूर्ण ढंग से रखेंगे, हम अपने विचारों को, विचारों में कोई ऐसी गतिविधि नहीं करेंगे जिससे कि कोई युद्ध छिड़ जाए या फिर कोई लड़ाई हो जाए। तो ये गांधी जी का प्रमुख हथियार था अहिंसा। ये इन्होंने चलाया था किसके अंदर, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के अंदर। और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को लगभग हज़ारों लोगों ने इसको अटेंड किया था, हज़ारों लोगों ने इसका समर्थन किया था, पूरे भारत में इसका समर्थन किया था। और इस समर्थन को देखते हुए ब्रिटिश रूलर ने जो है देखा कि लार्ज स्केल पर जो है वो इंडिया जुड़ने लगा है, भारत के लार्ज स्केल पर जो लोग हैं वो जुड़ने लगे हैं। लेकिन फिर भी ब्रिटिश जो लोग थे इस समय तक समझ नहीं पाए थे कि जो ये जो आंदोलन चल रहा है ये आगे चलकर इनके लिए काफ़ी खतरनाक सिद्ध होगा। तब तक मतलब ये इसको हल्के में ले रहे थे। ऑन फरवरी 4 1922, देखिए 4 फरवरी 1922 में क्या हुआ था, चोरा चोरी के अंदर एक वॉयलेंट हो गया था, क्लैश हो गया था between the local police and the protester, यानी जो प्रोटेस्ट करने वाले व्यक्ति थे, प्रोटेस्ट करने वाली जो भीड़ थी उसके बीच में और पुलिस के बीच में, जो ब्रिटिश पुलिस थी उस समय में, उनके बीच में मुठभेड़ हो गई थी। प्रोटेस्टर अपना प्रोटेस्ट कर रहे थे, वो विरोध कर रहे थे कि ब्रिटिश गुड्स को हम नहीं खरीदेंगे, ब्रिटिश सामान को हम विरोध करते हैं। तो इसी जन विरोध को बंद कराने के लिए चौरा चोरी के अंदर पुलिस जो थी वो आई थी इसको बंद कराने के लिए। तो इनके बीच में मुठभेड़ हो गई थी और पुलिस ने जो है प्रोटेस्टर को, दो प्रोटेस्टर को वहीं पर गोली मार दी थी, जिसमें से तीन प्रोटेस्टर वहीं पर मर गए थे। तो जब तीन प्रोटेस्टर वहाँ पर मरे तो भीड़ जो थी वो बिल्कुल भड़क गई और भीड़ भड़कने के बाद उन्होंने पुलिस, जो पुलिस आई थी ब्रिटिश पुलिस, उसको दौड़ाया और दौड़ दौड़ाकर उसको पुलिस चौकी के अंदर उसको घुसा दिया और पुलिस चौकी में उन्होंने आग लगा दी, जिसके अंदर 22 पुलिसकर्मी जो है ऑन the spot वहाँ पर मर गए थे। ठीक है, ये था चौरा चौरी कांड। अब ये सब जब गांधी जी ने देखा तो वो अंदर से काफ़ी टूट गए, क्योंकि वो अहिंसावादी थे, वो नॉन वायलेंस को सपोर्ट करने वाले थे। ये सब कुछ देखकर महात्मा गांधी ने कहा, देखिए मेरा जो आंदोलन है, मैं जो व्यक्ति हूँ वो बिल्कुल हिंसा से परे हूँ, मेरे साथ जो जुड़े हुए लोग हैं वो हिंसा नहीं करेंगे, वो अहिंसावादी लोग हैं। तो ये सब कुछ देखकर गांधी जी को अंदर से चोट लगी। उन्होंने तई तुरंत ही इसको जो आंदोलन है इसको कॉल्ड ऑफ कर दिया था मूवमेंट को, यानी इस आंदोलन को उन्होंने स्थगित कर दिया था। इसके बाद इन्होंने आंदोलन चलाया था the civil disobedience movement. The civil disobedience movement, जिसको हिंदी में आप पढ़ते हो सविनय अवज्ञा आंदोलन के नाम से, ये भी चलाया गया था गांधी जी के नेतृत्व में। ये किस लिए चलाया गया था? देखिए साइमन कमीशन आया था, साइमन कमीशन आया था 1927 में। साइमन कमीशन का क्या काम था? साइमन कमीशन में ब्रिटिश सरकार ने भारत के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था, यानी भारत के लिए उन्होंने संविधान बनाया था। तब तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इतनी मजबूत हो चुकी थी कि ब्रिटिश सरकार को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ मिलकर उनके लिए यानी भारत के लिए एक संविधान बनाना था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने क्या किया, उन्होंने स्वयं यानी जितने भी जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने मिलकर ही उस कानून को जो है, कॉन्स्टिट्यूशन को जो है वो भारत के लिए बना दिया था, जिसको साइमन कमीशन का नाम दिया गया था। साइमन कमीशन का भारी विरोध किया था भारतीय जनता ने। Was boycott by all section of the Indian politic groups at the time including the Congress. और उस समय जब साइमन कमीशन को बनाया गया तो देखिए भारत के जितने भी राजनीतिक व्यक्ति थे उनको तो उन्होंने बायकॉट किया ही, इसके साथ साथ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का भी उन्होंने बायकॉट कर दिया था, यानी इनको भी शामिल उन्होंने नहीं किया था। It was an all white commission, और ये पूरा तरीके से एक श्वेत जो है कमीशन था, यानी गोरों के द्वारा बनाया गया ये कानून था जिसका भारतीय जनता ने विरोध किया था। There was a massive opposition to the Simon's commission in Bengal. Bengal के अंदर प्रथम इसको लागू किया गया था और जैसे ही बंगाल में इसको लागू किया तो इसका भारी विरोध किया था बंगाल के अंदर। Massive demonstration were held in Calcutta on 19 February 1928। और जब 1928 के अंदर साइमन कलकत्ता के अंदर पहुंचा तो भारी जन समूह ने उसका विरोध किया था। भारी जो जनता थी उन्होंने वहाँ पर साइमन का विरोध किया था जब साइमन, जब साइमन जो है वो कैलकाटा के अंदर पहुंचा था। Following the rejection of recommendation of the Simon Commission by the Indians and all the part, all party conference was held at Bombay May in 1928। और जब इसकी जो रिकमेंडेशन थी इसको जब भारतीयों द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया था साइमन कमीशन की रिकमेंडेशन को, तो बॉम्बे में अधिवेशन हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1928 में। इसके विरोध में जो है कॉन्फ्रेंस किया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का बॉम्बे में। तो वहाँ पर इन्होंने घोषणा की थी कि हम सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को चलाएंगे, यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाएंगे अंग्रेजों के विरुद्ध। सविनय अवज्ञा आंदोलन का मतलब क्या था, यानी ब्रिटिशर्स के द्वारा जो कानून बनाए गए हैं हम इसका विरोध करेंगे और इन कानूनों को तोड़ेंगे। सर्वप्रथम आपको पता होगा दांडी 1930 में दांडी में नमक कानून को तोड़ा गया था गांधी जी के द्वारा।
उस समय क्या था कि नमक बनाने का अधिकार सिर्फ ब्रिटिशर्स के पास था, यानी जो अंग्रेज थे वही नमक बना सकते थे, भारतीय नमक को नहीं बना सकते थे, यानी नमक पर एकाधिकार था ब्रिटिश सरकार का। तो इसको इन्होंने तोड़ा था कि इन्होंने गांधी जी ने सर्वप्रथम दांडी, अपनी दांडी यात्रा के दौरान जब दांडी मार्च इन्होंने किया था तब 1930 में, 12 मार्च 1930 में दांडी जाकर, दांडी कहाँ पर है आपको पता होगा, गुजरात के अंदर, ठीक है। तो वहाँ पर बीच पर जाके यानी समुद्र के किनारे जाकर उन्होंने नमक बनाया और नमक कानून को उन्होंने तोड़ा। किसके अंदर? सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के अंदर, यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंदर सर्वप्रथम ये काम किया था। The whole country wake up, और इस समय तक जो पूरा देश था वो जग चुका था, पूरा देश जो था वो भारत अंग्रेजों के विरुद्ध हो गया था, अंग्रेजों की नीतियों के विरुद्ध था। Every man was looking forward to Gandhi leadership, और प्रत्येक व्यक्ति जो भारत का था वो गांधी के नेतृत्व में काम करना चाहता था। इस समय गांधी की जो लहर थी वो पूरे भारत में फैल चुकी थी। In April 1930 there were violent police crowd clash in Calcutta, thousand of people were imprisonment. और 1930 में क्या होता है, पुलिस के और फिर से जनता के बीच में मुठभेड़ होती है और हजारों लोगों को पुलिस के द्वारा अरेस्ट कर लिया जाता है 1930 में अप्रैल में। 1931 में क्या होता है, British government agree to set all political prisoners free so that Gandhi agreed to discontinue the civil disobedience movement. 1931 में जो ब्रिटिश गवर्नमेंट होती है वो जो जिन जितनी भी नेताओं को उन्होंने बंद किया था और जितनी भी जनता को उन्होंने बंद किया था उसको छोड़ने की रिहाई के पक्ष में अपना अपनी बात रखती है कि हम इनको रिहा कर देंगे। और गांधी भी इस बात से एग्री हो जाता है, ठीक है आप इनको रिहा कर दीजिए, हम जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है इसको स्थगित कर देंगे। इसके बाद क्या होता है, गांधी जी जाते हैं दूसरे कॉन्फ्रेंस के अंदर, जो कांग्रेस दूसरा जब राउंड होता है कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए, आपने गोलमेज सम्मेलन का नाम सुना होगा, ठीक है। दूसरे गोलमेज सम्मेलन के अंदर गांधी जी जाते हैं अकेले ही इसके अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए, जो कि हुआ था लंदन में 1931 में। गांधी जी अकेले इसको अटेंड करने के लिए जाते हैं और उस कॉन्फ्रेंस में होता क्या है, वो कॉन्फ्रेंस फेल हो जाता है, यानी भारतीयों की बात को उसके अंदर नहीं माना जाता। जो भी भारतीयों ने बात रखी थी, जो भी गांधी जी ने जाके रिप्रेजेंट किया था इंडियन गवर्नमेंट को, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को, उनकी बातों को वहाँ पर जो है तवज्जो नहीं दी जाती और ना ही उनकी बातों पे कोई अमल किया जाता है, यानी कि वो जो गोलमेज सम्मेलन था वो फेल हो जाता है। दिसंबर 1931 Gandhi return to India, और 1931 में गांधी वापस आते हैं और वापस आने के बाद वो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को दोबारा से चालू कर देते हैं 1932 में। जनवरी 1932 के अंदर इसको वो दोबारा से चालू कर देते हैं। Later the quit India movement of India 1942, और इसके बाद जब आंदोलन स्टार्ट हो जाता है 1932 में तो वो गहराई से चलता रहता है। धीरे धीरे इसकी जो प्राथमिकता थी आंदोलन की वो कमज़ोर पड़ जाती है और फिर ये आंदोलन 1934 में जो है ये आंदोलन स्थगित हो जाता है। इसके बाद आता है 1942 में। 1942 में आया था quit India movement. Quit India movement क्या था? क्विट इंडिया मूवमेंट था भारत छोड़ो आंदोलन।
भारत छोड़ो आंदोलन में बिल्कुल स्पेसिफाई कर दिया गया था भारतीयों के और गांधी जी के द्वारा कि अब जो है गोरों को सिरे से नकार दिया जाएगा और जितने भी जो ब्रिटिशर्स हैं उनको पूर्ण स्वतंत्रता देनी होगी भारत को। पूर्ण स्वतंत्रता की मांग जो है इसके अंदर रख दी गई थी और प्रत्येक गोरे को भारत को छोड़ना होगा, ये एक मांग इसके अंदर रख दी गई थी। किसमें? क्विट इंडिया मूवमेंट में, यानी भारत छोड़ो आंदोलन के अंदर। भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये अगस्त में स्टार्ट हुआ था तो इसको अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। The quit India movement was launched at the time of world war second. और इस समय क्या था, वर्ल्ड वार सेकंड चल रहा था। वर्ल्ड वार सेकंड आपको पता होगा उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में वर्ल्ड वार सेकंड चला था और इसी दौरान यानी 1942 के अंदर गांधी जी ने भारत के अंदर छेड़ दिया था क्विट इंडिया मूवमेंट, यानी भारत छोड़ो आंदोलन। It was a movement aimed at ending the British empire from India. और ये जो आंदोलन था इसका बिल्कुल सटीक मुद्दा था कि ब्रिटिश एम्पायर को इंडिया से हटाना होगा, ब्रिटिश गवर्नमेंट को इंडिया से हटाना होगा, ब्रिटिशर को यहाँ से जाना होगा। This is movement, this movement was started by Mahatma Gandhi at the time Mumbai session. और जब ये स्टार्ट किया गया था तो उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मुंबई में अधिवेशन हुआ था, उस समय इसको जो है आंदोलन को स्टार्ट किया गया था। It begin, Gandhi ji के आह्वान पर पूरा देश एकजुट हो गया था इसके समर्थन में, यानी भारत छोड़ो आंदोलन के समर्थन में पूरा देश एकजुट हो गया था और पूरे देश की एक ही आवाज़ थी उस समय कि जो ब्रिटिशर्स है इनके इनके रूल को, इनके गवर्नमेंट को सिरे से नकार देना चाहिए और पूरे इसको भारत से हटाना होगा, तत्काल मुक्त कराना होगा, यानी भारत को तत्काल मुक्त करा करना होगा ब्रिटिश गवर्नमेंट को। तो ये था 1942 का द क्विट इंडिया मूवमेंट, यानी भारत छोड़ो आंदोलन, ये था 1942 का। तो ये तीन मूवमेंट हमने पढ़े इस चैप्टर के अंदर जो गांधी जी के गांधी जी के कार्यों को डिफाइन करते हैं कि गांधी जी ने भारतीय आज़ादी के अंदर क्या उनका योगदान रहा, इसको हमने डिटेल से डिस्कस किया इस चैप्टर के अंदर। यहाँ पर हमारा ये चैप्टर ख़त्म हो जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, यानी CHAPTER - 6 में मिलते हैं हम। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।